में लिखे हुए हैं। Which one of the following state in India has the longest coastline? Option के हिसाब से आंसर देना है। शायद आपको कुछ और आंसर याद होगा, लेकिन इस क्वेश्चन में आपको ऑप्शन के हिसाब से अंदर दे, आंसर देना है। बताइए जल्दी बताइए, ये वाला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे। भारत में निम्नलिखित में से किस राज्य की तट रेखा सबसे लंबी है? देखिए भारत जो है ना वो कोस्टल एरिया और लैंड बाउंड्री दोनों शेयर करता है, कोस्टल एरिया भी और लैंड बाउंड्री दोनों चीजें शेयर करता है। अगर हम भारत के मैप को जरा ध्यान से देखेंगे तो हमारा यहाँ पे कठिया, अगर हम कच्छ और कठियावाड़ प्लेटू को छोड़ दे और उसके बाद पूरे भारत की अगर हम बात करते तो हमारा लैंड बॉर्डर जो है वो ज्यादा बड़ा है, एक्सटेंडिंग पंद्रह हजार दो सौ सोलह पॉइंट वन सिक्स किलोमीटर का बोला जाता है। लेकिन हम, अरे वाह क्या बात है, बहुत ही बढ़िया, मुझे लगा इसमें कुछ तो कंफ्यूजन नहीं हो रहा है ना आपको, ये कुछ नहीं है ना आपका कंफ्यूजन तो कुछ नहीं है। भारत में निम्नलिखित में से किस राज्य की तटरेखा सबसे लंबी है? तो आपको पता है कि गुजरात की तटरेखा जो है वो आपकी सबसे लंबी बोली जाती है, लेकिन गुजरात ऑप्शन में नहीं है। गुजरात के बाद दूसरी तटरेखा जो सबसे लंबी है वो बोली जाती है आपके आंध्र प्रदेश की। आंध्र प्रदेश भी ऑप्शन में नहीं है भाई, दो ऑप्शन में नहीं है। तीसरा आपको तमिलनाडु याद रखना है, गुजरात, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु, ये आपकी पहली तीन तट रेखाएं हैं जो सबसे बड़ी तटरेखाओं में से काउंट की जाती हैं। हम बात कर रहे हैं किसकी? तमिलनाडु की। किसकी बात कर रहे हैं? पूरा तमिलनाडु याद रखिए। देखिए सात हजार पांच सौ सोलह दशमलव एक छह, सात हजार पांच सौ सोलह दशमलव एक छह किलोमीटर की पूरी जो तटीय कोस्टल रेखा जो है भारत की, उसमें तमिलनाडु सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर ही रहे। अब कौन कौन सी state coastal coastal border share करती है? अच्छा कितनी State है कोस्टल बॉर्डर शेयर करने वाली, ये जरा कमेंट बॉक्स में लिखिए। पहली गुजरात, दूसरी महाराष्ट्र, तीसरी गोवा, चौथी कर्नाटका, पांचवी केरला, छठी आपकी तमिलनाडु, सातवीं आपकी आंध्र प्रदेश, उड़ीसा आठवीं और वेस्ट बंगाल जो है वो नाइन्थ हो गया। तो टोटल मिला के कितनी बॉर्डर शेयर करती हैं? तो नौ बॉर्डर शेयर करती हैं आपकी इंडिया की State coastal line के साथ, ठीक है। अच्छा आपको याद रखना है ना कि चार ऐसी State हैं जो ना तो कोस्टल और ना ही लैंड बॉर्डर शेयर करती हैं, ठीक है। ये आपकी सारी यहाँ से ये आपका ये वाला पूरा पार्ट, राइट, एक ये हो गया आपका, और वन टू थ्री फोर और फाइव, पांच आपके ऐसे राज्य हैं जो ना तो तट ना कोस्टल किसी भी चीज के साथ अपना बॉर्डर शेयर नहीं करते हैं। रिवाइज भी तो करेंगे, इतना ही आप पढ़ के ना रिवाइज कर लो। अगर जिस दिन मुझे लगा कि आपकी ना, आपको जिस दिन ये लगा कि चलिए ठीक है आपका ना सारा पार्ट कंप्लीट हो गया, आपकी ना सारी चीजें आपको आती हैं, और आप मेरे क्वेश्चंस को अगर मैं कोई क्वेश्चन दोबारा पूछ रही हूँ ना और सारे बच्चे सही आंसर दे रहे हैं, तो मैंने अगला ज्यादा पढ़ाने की कोशिश कर दूंगी, ठीक है। आप प्लीज करके ना आप रिवाइज करना शुरू करिए, ज्यादा से ज्यादा रिवीजन पे फोकस करिए, चीजों को रिवाइज करके लेके जाइए अटमोस्ट लेवल तक, है ना, वो आपको बहुत ज्यादा हेल्प करेंगे। चलिए ठीक है, अभी के लिए guys thank you so much.